Hello Everyone Welcome to Farmer Oaks YouTube Channel Farmer Oaks के YouTube H2K Channel में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे स्टेरोइट्स के बारे में तो हम सिखेंगे स्टेरोइट के बारे में साथे जानेंगे उनके डूस के बारे में सीखें के उनके side effect and warning and contraindications detail में आज के lecture में तो सीखें के steroid दवा क्या होती है और ये medicines कौन से बिमारी में हम use करते हैं तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRox Thank you for being PharmaRox family updated रिए Pharma knowledge के साथ, access करिये study material, test series और साथ हो साथ disease and medicines related course, PharmaRox के एप उपर सीखे दवाईयों के basic use के बारे में dose side effect, warning and contraindication, affordable price में एक साल तक सरल बासा में PharmaRox के एप उपर Android user, Android app डाउनलोड करें, iPhone user app store से link आपको description box में मिल जाएगी या फिर 901631-20000 नंबर वे call या WhatsApp कर सकते हैं तो आप समझते हैं steroids के बारे में तो steroids एक ऐसे class के medication है कि जिनको हम anti-inflammatory drugs करकेते हैं तो anti-inflammatory में लबकि ऐसी दवाईया कि जो हमारे body के अंदर susan जो है वो कम करते की, यहाँ पर आप देखो यह वाले diagram के अंदर तो यह वाला जो आपका leg देख रहे हैं, तो वो वाला leg हम कह सकते की normal है पर बाजो वाले legs में आप देखो, तो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी susan तो ऐसी condition को treat करने के लिए steroids जो वो खास कर use किये जाते हैं जो एक anti-inflammatory medication के class में आते हैं कि अगर आप उसकी pharmacology की study करो तो steroids आपको anti-inflammatory drugs के category में मिलेंगी और ये medications के पास ऐसी ability होती है कि वो क्या करती है reduce करती है and block करती है जो chemicals release होते हैं inflammation के दोरान और इस तरह से ये inflammation मतलब कि जो susan को कम करती है मतलब कि देखो कि समझे कि आपको इस जगा पर susan हुई है तो वो susan के लिए responsible जो chemical release होते हैं उनकी effect को block कर कर देती है और उनका release जो हो कम कर देती है ये steroidal medication की जिससे ये medications लेने के बाद susan जो हो दिरे-दिरे कम हो जाती है ऐसा नहीं है कि steroid सिर्फ susan को कम करने यूज किये जाते है उसके अलावाई पी उनके बहुत सारे number of uses है कि वो हम सीखते है आज के lecture में अब तो steroids का उपयोग आप जाने है तो सबसे पहले पूरूसों के अंदर हम जाने तो वो yorn hormones को बढ़ाने के लिए जो हो ये वो use की जाते है yorn hormones मतलब कि जो testosterone वगेरा होते हैं कि जो पूरूसों के अंदर जो उनके male hormones जो हम कहते है specially तो उनको increase करने के लिए उनको बढ़ाने के लिए steroid जो वो खास कर use किया जाते हैं second हम देखे तो प्रजनन स्क्रमता को बढ़ाने के लिए कि जो infertility या फिर जो sterile related जो problem होते है पूरूसों के अंदर तो उसको बढ़ाने के लिए भी steroid यूज किया जाते है फिर जो चया पजाए कि जिसको metabolism कहते है वो भी enhance करता है साथ हो साथ जो हमारी immunity है उसको भी boost करने के लिए steroids जो है वो यूज कहते है जो एक रोख प्रदिकारक समता जो हमारी कहते है उसको दूरस्त करने के लिए उसको बढ़ाने के लिए पांचवा हम देखे तो mass species और हड़ियों का गनत्वा बढ़ाने के लिए तो यहाँ पर आप यह देखो कि जैसे यह bodybuilding का जो एक proper आप देख सकते है image तो इसमें क्या होता है कि आपकी जो mass species अमलब के आपके जो muscles होते है और आपकी जो हड़ी अमलब के bonds तो उनकी density गनत्वा को बढ़ाता है कि जिससे आप जो है वैसे bodybuilder जैसा जो है वो feel करते हैं बट इनके कुछ side effects भी होते हैं जो हम आगे सिखेंगे फिर दर्द निवारक के तौर पे भी ये medications यूज की जाती है साथ हो साथ दूसरे भी उसके प्रयोग है जैसे की सरीर में सुजन कम करती है और सुजन कम होगे तो obviously जो pain है दर्द है वो दिरे-दिरे कम होता है तो sterile drugs के हम example देखें तो prednisol on एक steroidal medication है यूज करते है जैसे की dexona के tablets होते है dexamethasone जो हम कहते है beta-methasone का जो यह famous marketed formulation है betnesol ऐसे ही dexon अभी काफी famous है तो यह जो medications जो वो steroidal drugs है उसके अलावा hydrocortison है methylprednisolon है deflazacort है तो यह कुछ यह popular steroidal दवाईया की जो बहुत सारे अलग-अलग medical conditions को ठीक करने के लिए यूज की जाती है फिर यह आप याप देखो तो prednisol on भी 5 mg के dose में available होता है तो उसका classification हम देखते है कि steroidal medications का हम कौन से अलग-अलग class में divide करते हैं तो सबसे पहले pharmacologically वो sort acting medications कौन है तो हो है hydrocortison है cortison फिर जो intermediate acting कही जाती है sterile drugs वो है prednisol on है prednisol on है and methyl prednisol on तो यह intermediate acting कही जाती है तीसरा class बनता है उनका long active मतलब कि वो लंबे समय तक उसकी effect देती है जैसे कि beta-methoson है glucocorticoids वगरा है dexamethoson है paramethoson है और चौथा class बनता है topically active topically मतलब कि उनके specially creams वगरा वेलेबल होते है losons अवेलेबल होते है जैसे कि baccalomethoson के आप ointment वगरा cream वगरा यूज़ करते हैं उनके gel वगरा होते हैं कि जो specially सुजन वगरा कम करने के लिए allergy वगरा कम करने के लिए skin disease वगरा हो उसमें भी यूज़ की जाती है जैसे हमारी body के उपर बाहर की ओर से सुजन है तो उसको भी कम करने के लिए topically acting यह steroid यूज़ की जाती है फिर budesonide करके है famous काफी फिर fluocynololone acetonide fluocortelolone है and popular में हम देखे तो dexamethasone जै वो काफी यूज़ होता है beta-methasone भी काफी यूज़ होता है as well as prednisone, prednisolone और methyl prednisolone के tablets भी बहुत सारे अलग-अलग medical conditions में यूज़ की जाती है तो और steroidal medication के हम कुछ basic यूज़ समझे तो जब allergy वगे रहा होती है तो उसमें भी समझे के जो anti-histamines use नहीं हो रहे anti-histamines से allergy जो symptom से वो कम नहीं हो रहे तो उसवग आपके पास यह steroidal medications के option रहते है फिर किसी को breathing related problem है सास लेने में difficulty तो उसवग आप steroid में और वो भी specially जो long acting steroids वगे रहा जो होते है वो use किये जाते है फिर जो arthritis की जो count decision कहते है कि जो गठिया रोग होता है तो गठिया में भी यह steroids जो वो use किये जाते है rheumatic problems जो होते है rheumatic arthritis वगे रहा है उसमें भी यह steroidal दवाईया यूस किये जाते है जैसे कि prednisolon है methyl prednisolon फिर जो बहुत सारे skin diseases होते है उसमें जो topical steroidal drug से जो use कि जाते है allergies जो काफी severe हो जाती है तो उसमें भी यह medication use कि जाती है फिर अस्थमा में भी यह medication use होते है COPD में यूस होते है brain के अंदर समझे कि सूजन हो रही है swelling हो रहे है तो भी steroid यूस कि जाते है साथ या आइपन होता है आखों के अंदर pain होता है दर दोता है किसी surgery के बाद तो भी ये steroidal medications के eye drops as well as उनके ophthalmic preparations जो हो यूज की जाती है तो ये हो गए उनके कुछ basic use साथ ही जाने कुछ एक popular use है कि जो betnesol है कि जो एक steroidal medication है तो lungs development के लिए use की जाती है और pre-term birth का जो problem होता है कि जिसको पूर्व प्रसव के स्थिति कहते है और ऐसी condition में समझे कि बच्चे के जो lungs ये वो अच्छे से develop नहीं हुए या फिर उसका brain अच्छे से develop नहीं हुआ या फिर उसका heart अच्छे से develop नहीं हुआ तो उस वक बीटा methason as a steroid जो हो यूज किया जा जाते है कि उस वक्त आप जो है वो बेबी के lungs और उसके जो heart है उसके brain वागेरा को develop करने में ये injection काफी help करता है और वो specially तब दिया जाता है कि जब पूर्व प्रसव के स्थिति produce होती है ऐसा कोई risk होता है कि जैसे कि membrane rupture होता है या फिर amniotic fluid जो दीरे-दीरे कम होता जाता है और ऐसी condition produce होती है कि जो full term होता है 40 week का उसके बज़ए early जो है वो delivery हो सकते है तो ऐसे condition में भी ये steroid जो है वो use कहते है तो specially lungs development के लिए कि जब बच्चे का weight काफी कम हो उसके lungs develop नहीं हुए है brain अच्छे से develop नहीं हुआ या फिर heart related proper development नहीं हो तो उस वग ये steroids भी काफी helpful स साबित होते हैं बाकी हम बात करें dose के तो dose specially जब ये medication आप use करते तो start किये जाते है lower dose से कि जो भी उसका dose ये कि समझा की 5 mg का कोई medications का tablet वगरा या injection है तो वो सबसे पहले one से day के तो और पे आप use कर सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर ही उसका dose जो हो आप use कर सकते हैं increase कर सकत सकते हैं और दिन में दो बार देते हैं तो वो divided dose में देचे कि 5 mg दिना है तो 5 mg मॉर्निंग में दे सकते हैं और दूसरा 5 mg आप evening या फिर रात को दे सकते हैं पेशन को कि जिससे divided dose में medication उसको पहुचे और ज्यादा से ज्यादा 12 hours का gap रखना चाहिए दो डोस के बीचे बाक फिर इनके हम side effects देखें तो acne अगर ये medication आप लंबे समय तक यूज करते हैं तो wrinkles हो सकता है, acne हो सकता है आपके skin के उपर, insomnia मलब कि आपको नीद नहीं आएगी और रात को late तक आप जागोगे, तेसरी vertigo मलब कि इनके overdose या फिर multiple doses के करन या फिर लंबे समय तक यूज करने skin healing जो है वो impaired हो सकती है मलब कि skin की healing process है वो आपके बिगड सकती है, depression में आप जा सकते है, आपका blood pressure increase हो सकता है, hypertension मलब कि blood pressure increase होना, उसके अलाव हम देखें तो increase appetite आपकी भूख जो है वो बढ़ेगी और भूख बढ़ने के करन आप ज्यादा खाना खाएंगे और आपका weight gain ह हो सकता है as an side effect, electrolyte में लब कि हमारी body के अंदर जो electrolytes होते हैं कि समझे कि sodium होता है, calcium होता है, chloride वगेरा होता है, magnesium वगेरा होता है, तो ऐसे जो minerals वगेरा होते हैं उनके imbalance हो जाएगा जो electrolytes हमारे body के अंदर होते हैं, फिर neurological problems भी आपके body के अंदर develop हो सकते हैं, जिससे आपको numb numbness जैसा फिल हो सकते हैं या फिर neurons से जुड़े विमारिया हो सकती है, female अगर उनको अंबे समय तक यूज करते हैं तो menstrual disorder हो सकते है, menstrual cycle abnormal हो सकता है, फिर abnormal hair growth होगी, ये side effect develop होती है, glucose हो सकता है, because ये medication आपके आखों के अंदर intraocular pressure जो है, वो increase कर सकती है, फिर bone या फिर muscle या फिर joint के अंदर pain हो सकता है, अगर आप लंबे समय तक overdose में यूज करते हैं, ये बात होती है, overdose की, regular जो prescribed dose होता है, उससे problem नहीं होता है, बट overdose या फिर लंबे समय तक यूज करने से, ये कुछ complications हो सकते हैं, फिर आपको पाचन तंत्र से जुड़ी विमारिया हो सकते हैं, जिसको gastrointestinal disorder हम कहते हैं, जो skin की तवचा related, जो हमारे problems भी आपको हो सकते हैं, warnings देखें तो patient counseling करना जरूरी है, और जानना जरूरी है कि patient को, इन में से कोई भी medication की allergy ना हो, उसको kidney related कोई problem ना हो, या फिर liver related problem ना हो, या फिर ये सब fail ना हो, कि kidney failure का patient ना होना चाहिए, liver failure का ना होना चाहिए, उसी तरह से pregnancy के दोरान भी आप उनसको use करते हैं, तो प्रॉ risk की condition होती है, कि pre-term birth का risk है, तुस वक्त इसके benefits देने के लिए use के जाए वरना ये medication अगर समझा कि बच्चे की growth normal है, कोई भी ऐसे complications नहीं है, तो use करने की ज़रूरत नहीं रहती, फिर जो kidney related जो patient होते हैं, उनको proper precautions के साथ आप use करें, किसी को hypersensity है, ये medications की, liver failure है, या फिर gastric ulcer का patient है, तो भी ये medications देने से पहले proper जो है वो patient counselling करना चाहिए, तो ये थे steroids के बारे में detail information, तो ऐसे ही सीखे दवायों के basic use के बारे में dose, उनके side effect, warning and contraindication, एक साल तक सरल भासा में affordable price में Pharma-Rox के अब उपर सीखे दवायों के बारे में, DCs and medicines के बारे में, whatsapp कर सकते है, 9016312020 पे, या फिर android user, android app download करे, iphone user app store से, link आपको description box में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नमबर पे call या whatsapp कर सकते है, good luck and all the best.